Hello everyone, hello hello hello, कैसे हैं सारे के सारे प्यारे बच्चे? All the future doctors, all the brave warriors right now जो अपनी NEET की तैयारी के लिए आ चुके हैं। How is everyone? All good? Thumbs up, thumbs up for everyone, right? सब बढ़िया है एकदम से? सब बढ़िया चल रहा है, सब बढ़िया चल रहा है, वेरी गुड, परफेक्ट। जो भी तुम्हारे टीचर्स तुम्हें तरीका फॉलो करने के लिए बोलते हैं एग्जैक्टली उस पर डट के फॉलो करो, सक्सेस तुम्हारी होके रहेगी बिना किसी टेंशन के। कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो भी टीचर समझाते हैं उसको वैसे ही फॉलो करते रहो, सब कुछ बढ़िया होता रहेगा। चलो जी, your Agrim sir, your Agrim sir, देखो हम हैं तुम्हारी, सारे टीचर्स अपने बच्चों के ही होते हैं, बच्चे अपने टीचरों के होते हैं। तो your Agrim sir welcomes you to the complete chapter of cell cycle and cell division. ठीक है, बहुत बढ़िया चैप्टर है, बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। फटाफट इसको देखना स्टार्ट करते हैं। कोशिश करूंगा जितने कलर्स हैं, कलर्स से तुम्हारे दिमाग में एक मेंटल इमेज क्रिएट करा दूंगा, जिससे कि तुम्हारे दिमाग में हर चीज छप जाएगी। क्वेश्चन आएगा ऐसे ही चूज कर लोगे आंसर्स। ठीक है, चलो जी शुरू करते हैं। इन्होंने हमें दे रखा भाई क्या टॉपिक कवर करना है, वही पूरा का पूरा चैप्टर कवर करना है। तो complete chapter cell cycle and cell division. जब हम बात करते हैं अपने cell cycle की, तो क्या लिखा दिख रहा है तुम्हें? साइकिल वर्ड दिख रहा है। साइकिल वाली चीजें कैसी होती हैं? गोल होती हैं, तो गोला मार के छोड़ देते हैं। अब इन्होंने कहा कि ये जो साइकिल है एक सीक्वेंस में चलती है। कोई भी साइक्लिक चीज होगी तो एक सेट ऑफ सीक्वेंस, एक सेट ऑफ ऑर्डर को फॉलो किया जाएगा। एक पेरेंट सेल है वो इस साइकिल को फॉलो करेगा, एंड में डिवाइड करके दो बच्चे बना देगा। उन बच्चों को अगर फिर से डिवाइड होना है तो वही साइकिल फॉलो करके वो भी नए बच्चे बनाएंगे। तो इसलिए प्रोसेस का नाम है cell cycle and cell division. अब साइंटिस्ट ने क्या देखा, मान लो तुम हो साइंटिस्ट, ठीक है, तुम साइंटिस्ट हो, कितना अच्छा लग रहा है, लगना भी चाहिए यार, डॉक्टर्स भी साइंटिस्ट वाले काम करते हैं आगे जाके। तो तुम हो साइंटिस्ट, तुमने एक सेल को माइक्रोस्कोप में देखा और तुम ऐसे बैठ के देख रहे हो उसको माइक्रोस्कोप में, और तुमने देखा यार ये तो कुछ कर ही नहीं रहा है, बैठा हुआ है बैठा हुआ है। थोड़ी देर बाद तुमने देखा यार कुछ हो रहा है, तुमने फटाफट से दोस्तों को बोला यार देख देख देख, सेल में कुछ हो रहा है, सेल में कुछ हो रहा है। और थोड़ी देर तक कुछ हुआ, एक घंटे तक तुम बुला रहे हो लोगों को, लोग देख रहे हैं सेल में कुछ हो रहा है। एक घंटे बाद जब तुमने लोगों को बुलाना शुरू किया, लोग देख के कह रहे हैं यार कुछ भी तो नहीं कर रहा ये, कुछ भी तो हो नहीं रहा इसमें। तुम कह रहे हो नहीं नहीं हटो, हो रहा था यार देखने दो। वो कह रहे हैं कुछ नहीं हो रहा, तुम कह रहे हो हो रहा है। तो अब ऑलमोस्ट तुम्हारे बाईस तेईस घंटे निकल चुके हैं, वो सेल फिर से कुछ नहीं कर रहा। तुम बैठ के माइक्रोस्कोप में देख रहे हो कुछ करे कुछ करे कुछ करे, नहीं कर रहा।
अगले 24 घंटे बाद फिर देख रहे हो यार कुछ हो रहा है, कुछ हो रहा है, कुछ हो रहा है। तो साइंटिस्ट ने क्या कहा, इसी के बेसिस पर साइंटिस्ट ने कहा कि एक पीरियड है, इस एक छोटे से हिस्से में ना सेल में बहुत सारी एक्टिविटीज होती हुई दिखती हैं। दिखना इज द मेन वर्ड, होती तो पूरे टाइम है लेकिन वो दिखती है या नहीं दिखती है वो सवाल है। तो साइंटिस्ट ने कहा कि एक टाइम ऐसा है जब चीजें होती हुई दिखती हैं, तो उसको नाम दिया साइंटिस्ट ने एम फेज। और जब कुछ होता हुआ नहीं दिख रहा है तो उसको साइंटिस्ट ने नाम दिया इंटरफेज। तो एक्चुअल cell division जो है ना वो इस एम फेज में होता है, बहुत थोड़ी सी देर के लिए होता है। इस एम फेज की अगर हम बात करते हैं तो लगभग पांच परसेंट ड्यूरेशन, लगभग पांच परसेंट की बस ड्यूरेशन है। सौ मिनट की साइकिल है तो बस पांच मिनट में ये सारा काम चल जाएगा, और बाकी के पचानवे परसेंट ड्यूरेशन वो निकालता है इंटरफेज में। इंटरफेज को साइंटिस्ट ने नाम दे दिया था रेस्टिंग फेज। ये तो कुछ भी नहीं कर रहा, आराम फरमा रहा है, बट बाद में पता चला कि आराम नहीं कर रहा है, इंटरफेज में वो बहुत ज्यादा मेटाबॉलिकली एक्टिव है, बस डिवाइड होता हुआ नहीं दिखता। माइक्रोस्कोप में तुम्हें लगेगा ये तो कुछ भी नहीं कर रहा, तो चुपके चुपके अंडर कवर सारे काम कर लेता है। साइंटिस्ट ने आगे और तफ्तीश करी और रिसर्च करी तो ये पाया कि ये जो पूरा का पूरा इंटरफेज है, इस इंटरफेस को डिवाइड कर सकते हैं as G one, as S and G two. G one, S and G two, इन तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। एम फेज को देखा तो एम फेज को भी बोला कि इसको भी डिवाइड कर सकते हैं कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस में। और फिर देखा कि इस कैरियोकाइनेसिस को अगर डिवाइड करना है तो इस कैरियोकाइनेसिस को प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज में डिवाइड कर सकते हैं। और तो और इन्होंने ये भी कहा कि आपके पास एक ऑप्शन आता है जो आप इस सेल से बाहर जा सकते हैं, साइकिल से बाहर जा सकते हैं। नहीं माने ना काम करने का, निकल जाओ साइकिल से बाहर, ऐसा भी ऑप्शन आता है। तो उसे वन से पहले का नंबर जी जीरो बोल दिया या जी नॉट बोल दिया या क्वाइसेंट स्टेज बोल दिया। और उन्होंने कहा कि अगर जरूरत पड़े तो आ जाओ वापस अंदर, कोई बात नहीं, आप जीवन से एग्जिट मार सकते हो, आप वापस भी जीवन के अंदर आ सकते हो। तो इन्होंने इस तरीके से ये सारी की सारी चीजें बताई।
कि ये जो सारा का सारा पार्ट है, दिस पार्ट, इसको बोल दिया एम फेज। यहां पे एक्चुअली में सेल डिवाइड करेगा, पहले कैरियोकाइनेसिस, न्यूक्लियस का डिवीजन, फिर साइटोकाइनेसिस, साइटोप्लाज्म का डिवीजन, और बाकी जो सारा बच गया, बाकी ये जो ड्यूरेशन चल रही है, ये सारी की सारी ड्यूरेशन, इसको बोल दिया इंटरफेज। तो सबसे पहले तो ये दो डिविजन्स आए, एम फेज, इंटरफेज। इंटरफेज में पता चला G one S G two, direction कैसे घूम रही है, इस डायरेक्शन में चीजें हो रही हैं। यहां से स्टार्ट होता है, यहां जाएगा, फिर यहां जाएगा, फिर कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस, और जिसको भी साइकिल रिपीट करनी है उसको यहीं से ये साइकिल दोहरानी पड़ेगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इंटरफेज और एम फेज। इंटरफेज के अंदर तुम्हें तीन चीजें दिखती हैं। अगर हम एक इंटरफेज की बात करें, इंटरफेज की बात कर रहे हैं, तो इसको डिवाइड किया जी वन में, एस में, जी टू में। ठीक है, एक एक करके ये चीजें होती रहती हैं। जीवन की अगर बात करें तो इस जीवन में एस के लिए सारी तैयारी चल रही है। तो इस जीवन के अंदर सेल अपने ऑर्गेनल्स डुप्लीकेट करता है। एनसीईआरटी की लाइन है, most of the cell organelles duplicate in G one phase. फिर एनसीईआरटी की लाइन आती है कि ये जो जी वन फेज है इसमें ATP, RNA, enzymes, proteins, nucleotides ये सब बन रहे होते हैं। फिर इसी जीवन के लिए एनसीईआरटी कहती है कि एक डिप्लॉइड सेल अगर है तो एक डिप्लॉइड सेल यहां पे टू एन और टू सी से डिनोट किया जाता है। टू एन से उसका क्रोमोसोम नंबर बताते हैं, टू सी से उसका कंटेंट, कंटेंट का मतलब है उसका मास। एक हो गया कितनी गिनती है तो वो नंबर है, टू एन से बताते हैं डिप्लॉइड के लिए। डिप्लॉइड का मतलब है ये चीजें पहले से पेयर में एग्जिस्ट करती हैं, पहले से चीजों की डबल डबल कॉपी है। अब तुम अपने आप को ही ध्यान रखो ना, सिंपल। तुम पैदा हुए थे एक स्पर्म और एक एग के फ्यूजन से, तो स्पर्म में 23 क्रोमोसोम्स थे, एग में 23 थे। जब वो फ्यूज हुए तो जाइगोट में 46 क्रोमोसोम्स आ गए। लेकिन वो है क्या, 23 पेयर्स, 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 करते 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 22 पेयर्स हैं टोटल। फिर फीमेल में एक्स एक्स है, मेल में एक्स वाई है, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स।
तो उसको टू एन और टू सी से डिनोट कराते हैं। ठीक है, इसको हम कैसे समझ सकते हैं? अगर मुझे ये चीज डीएनए के टर्म में समझानी हो, ठीक है, डीएनए के टर्म में मुझे बताना हो, तो मान लेते हैं ये डीएनए वन की एक कॉपी, ये डीएनए वन की दूसरी कॉपी, ये भी वन है, ये भी वन है। एक तो इस तरीके से इसको मैं शो कर सकता हूँ, या फिर अगर मैं इसको थोड़ा न्यूक्लियस वाले डायग्राम से दिखाने की कोशिश करूं तो अगर मैं न्यूक्लियस बना दूं तो ये एक कॉपी बनाई मैंने और साथ में मैंने दूसरी कॉपी बना दी। ये मैंने बना दिए हैं क्रोमैटिन्स, ये एक कॉपी वन की और ये दूसरी वाली कॉपी वन की, जो कि कंडेंस्ड फॉर्म में क्रोमैटिन वाले फॉर्म में है। इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। तो यहां पर ये कंडीशन जीवन के अंदर दिखती है। अब एस फेज में जाएंगे। एस फेज के फीचर्स एनसीईआरटी ने बताया कि ये वो फेज है जहां डीएनए रेप्लिकेट करेगा, अपनी डीएनए अपनी एक कॉपी बनाने लग जाएगा। जब डीएनए रेप्लिकेट होगा तो साइटोप्लाज्म में वो जो सेंट्रियोल सेंट्रोसोम होते हैं वो डबल हो जाते हैं। तो सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन या सेंट्रियोल डुप्लीकेशन एस फेज में होगा, डीएनए का रेप्लिकेशन एस फेज में होगा। और एनसीईआरटी ने कहा कि क्रोमोसोम नंबर तो नहीं बदलता लेकिन कंटेंट डबल हो जाता है। तो ये बड़ी आश्चर्यचकित बात हो गई कि टू एन टू सी यहां पे टू एन फोर सी हो जाता है, टू एन में कोई चेंज नहीं दिखा, ऐसा क्यों? तो ये जो ऑरेंज वाला थ्रेड है ना, इससे समझते हैं पहले। पहले मैंने डीएनए की ये एक कॉपी बनाई थी और मैंने कहा था बाय डिफॉल्ट ये दो कॉपीज एग्जिस्ट करती हैं। मैंने कहा था बाय डिफॉल्ट अगर दो हैं तो दो कॉपीज माने जाएंगी। अब इस एस फेज में क्या होता है, ये दोनों कॉपीज बना लेते हैं, इसके साथ इसकी एक एकदम रेप्लिका बन जाएगी, हंड्रेड परसेंट सेम कॉपी, लेकिन अलग नहीं है। इसके साथ भी इसकी हंड्रेड परसेंट सेम कॉपी बन जाएगी लेकिन अलग नहीं है, उसी के चारों तरफ सब कुछ लिपटा हुआ है। तो देखने में अभी भी ये दो इंडिविजुअल्स लग रहे हैं, यहां पे भी ये दो इंडिविजुअल्स लग रहे हैं। तो two N is two N, pair मतलब टू एन। इसी को मैं तुम्हें अगर यहां पे शो करूं तो क्या होगा, तुम्हें ये दो थ्रेड्स अलग नहीं दिखेंगी, तुम्हें दिखेगा कि ये वन वाली थ्रेड मोटी हो गई है और जो दूसरी वन वाली थ्रेड है ये भी काफी मोटी हो गई है। तो पतले से मोटा होता हुआ दिखेगा, नंबर का इंक्रीज नहीं दिखता। पहले भी दो धागे दिख रहे थे, अभी भी दो धागे दिख रहे हैं। पहले भी पेयर में थे, अब भी पेयर में है। तो इसलिए एनसीईआरटी कहती है that chromosome number remains same. लेकिन जब पहले उसका मास निकालोगे तो मान लो एक्स निकला, एक्स पिकोग्राम, डीएनए का वेट हम पिकोग्राम में बताते हैं, तो एक्स पिकोग्राम निकला। वहीं पे जब एस फेज के न्यूक्लियस से डीएनए निकाल के उसको वेट किया तो देखा वो टू एक्स पिकोग्राम पे जा चुका है। नंबर उतना ही था, मास डबल हो चुका है क्योंकि डीएनए रेप्लिकेट हुआ। और जब जी टू फेज आया, G two is the second gap, पहले एस से पहले एक गैप लिया, उसमें सारा प्रिपरेशन किया, एस फेज में डीएनए रेप्लिकेट करा लिया। अब रेप्लिकेटेड डीएनए को अलग कराना है, रेप्लिकेटेड डीएनए को अलग कराना है, तो अलग कराने की जो प्रोसेस है उससे पहले फिर एक गैप लेता है, तो वो है जी टू। और आरएनए और प्रोटीन्स बनते हैं, ट्यूबुलिन नाम का स्पेशल प्रोटीन बनता है, mitochondria, chloroplast, semi autonomous organelles हैं, उनका डुप्लीकेशन होता है जी टू पीरियड में। लेकिन कोई चेंज अब नहीं आया, वही टू एन फोर सी कंडीशन, यही सेम कंडीशन यहां पे भी पास हो जाती है, same as S, same condition यहां पास हो रही है। डिप्लॉयड बोलने का मतलब है things exist in pair. Diploid बोलने का बस मतलब है चीजें पेयर में है। अगर मैं इस तरीके से ये एक धागा बना दूं, ये दूसरा धागा बना दूं, इधर भी धागा बना दूं, इधर भी धागा बना दूं, नंबर कर दूं इनका वन टू थ्री फोर, तो अकेले अकेले नंबर है तो आप इसको बोलोगे एन इज इक्वल टू फोर। वहीं पर अगर मैं धागे बना के लेबलिंग कर दूं वन वन टू टू, तो अब चीजें बाय डिफॉल्ट कैसी दिख रही हैं, पेयर में, तो टू एन लिख के ही बताया जाएगा और जो भी काउंटिंग में नंबर आएगा वो लिख दो। अगर मैं यहाँ पे डीएनए की थ्रेड्स बनाता जाऊं, मल्टीपल थ्रेड्स बना रहा हूं मैं यहाँ पे, वन वन टू टू थ्री थ्री, इस तरीके से अगर मैं नंबर्स दे दूं सारे के सारे, तो अभी भी चीजें कैसी एग्जिस्ट कर रही हैं, पेयर में। तो हम टू एन लिखेंगे, थ्री एन नहीं लिखेंगे।
एन मतलब अकेला, टू एन मतलब दुकेले, डबल डबल है तो टू एन, अकेला अकेला है तो एन। तो ये अकेले नंबर में है तो इसलिए एन, ये डबल डबल नंबर में है तो टू एन, यहां भी डबल डबल नंबर है तो टू एन, और टोटल कितने हैं? सिक्स। तो ये एन और टू एन का एक कॉन्सेप्ट जरा सा याद रखना पड़ता है, ठीक है। यहां पे हमने कहा जो भी मास है वो यहां डबल हो चुका है और यही condition as it is G two में पास होती है। तो यह है हमारा इंटरफेज। अब अगर कोई पूछे बेटे एम फेज क्या है, एम फेज क्या है, तो एम फेज में सबसे पहली चीज तो जरूरी है जानना कि ये दो पार्ट्स का बना होता है, कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब है न्यूक्लियर डिवीजन, और इसके अंदर सेकेंड पार्ट आता है साइटोकाइनेसिस, साइटोप्लाज्म की डिवीजन। ये जो कैरियोकाइनेसिस है, जो न्यूक्लियस डिवीजन है, कैरियोकाइनेसिस मतलब न्यूक्लियर डिवीजन, ये न्यूक्लियर डिविजन्स खुद दो टाइप के हो सकते हैं। एक प्रोसेस होता है माइटोसिस नाम का, एक प्रोसेस होती है मियोसिस नाम की। तो दोनों में से जो भी टाइप का न्यूक्लियर डिवीजन फॉलो किया जा रहा है, माइटोसिस या मियोसिस, उसके बेसिस पर एम की फुल फॉर्म डिसाइड होती है। कुछ सेल्स मियोसिस करते हैं तो आप बोल देते हो मियोटिक cell division. कुछ सेल्स माइटोसिस करते हैं तो आप उसको बोल देते हो माइटोटिक cell division. ये नाम पढ़े जाते हैं, ठीक है। तो हम जो पहले देख रहे हैं, हम पहले देख लेते हैं माइटोसिस के बारे में। चार लेटर हमेशा ध्यान रखना, पीएमएटी, इन लेटर्स को भूलना ही नहीं है कभी। प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और telophase. Prophase, metaphase, anaphase, telophase, ये चार फेजेस एज इट इज नाम याद रखने हैं, ठीक है, एज इट इज। एक एक करके इन फेजेस के बारे में देखना शुरू करते हैं, कब सेल में क्या दिखता है, ठीक। एक हम न्यू कंडीशन ले रहे हैं, एक नई कंडीशन लेके चल रहे हैं।
एस फेज के अंदर हमारा सेंट्रियोल डुप्लीकेट हो चुका था, सेंट्रियोल सेंट्रोसोम हमारा डुप्लीकेट हो चुका है। बाहर प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और ये हमारा न्यूक्लियोलस है। ठीक है, हम बात करें जी टू फेज की, two N is equal to four condition से समझाऊंगा। Two N is equal to four मतलब हो गया एक एक दो दो, ये वाली कंडीशन। तो यहां पे अब मैं ड्रॉ कर रहा हूं, हमने कहा था जी टू के अंदर थ्रेड्स मोटी हो चुकी हैं, ये एक थ्रेड, दूसरी थ्रेड, तीसरी थ्रेड, चौथी थ्रेड, लेकिन नंबर क्या जाएगी, thread number one, thread number one, thread number two, thread number two. तो ये बन गया मेरा two N is equal to four condition. और हमने कहा था जी टू पे we have two N four C, diploid nature है तो वन वन टू टू की कॉपी लगा दी मैंने। फोर सी मतलब double the amount of DNA is present right now, जो एस फेज में बना था। तो ये लास्ट कंडीशन है जो जी टू पे हम छोड़ रहे हैं। अब एक एक करके इन सबको देखेंगे कि माइटोसिस अगर होती है तो इसमें से क्या मिलता है। तो माइटोसिस अगर हम देखें, सबसे पहली चीज मैंने क्या कहा, the first phase is the prophase. अब एनसीईआरटी ने कहा है कोई भी क्लियर कट डिस्टिंक्शन नहीं है, चीजें ओवरलैपिंग मैनर में होती रहती हैं। तो ओवरलैपिंग मैनर में अगर होगा तो प्रोफेज में क्या दिखेगा, स्टार्टिंग में अगर हम देखें तो हमारे जो भी सेंट्रियोल्स हैं, जो भी हमारे सेंट्रियोल्स हैं, ये एक दूसरे से ऑपोजिट जाना शुरू कर देते हैं, ऑपोजिट पोल्स पर जाना शुरू कर देते हैं। वो जो परफेक्ट सी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थी, वो परफेक्ट सी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हल्का हल्का ब्रेक डाउन करने लगती है, न्यूक्लियोलस धीरे धीरे ब्रेक डाउन करने लगते हैं। जो भी हमारे थ्रेड्स थे, पहले तो गुच्छे में थे, अब वो धीरे धीरे जो थ्रेड्स है ना एकदम अनटैंगल सुलझने लगते हैं।
सारे के सारे थ्रेड्स सुलझने लगते हैं। तो वन वन टू टू, यहां हमने क्या देखा था, उलझे हुए हैं, यहां वो सुलझने लग जाते हैं। फिर जैसे जैसे आप लेट प्रोफेज पे जाओगे तो लेट प्रोफेज पे तो एनसीईआरटी ने कहा कि end of prophase nuclear membrane, nucleolus कुछ भी नहीं दिखेगा, धीरे धीरे वो पूरे डिसइंटीग्रेट होके पूरा खत्म हो जाते हैं। एनसीईआरटी ने कहा कि ये जो आपके सेंट्रियोल सेंट्रोसोम्स हैं, जो हमारे सेंट्रियोल सेंट्रोसोम्स हैं, इनसे स्पिंडल फाइबर्स बनने लग जाते हैं। स्पिंडल फाइबर बनना शुरू हो गए हैं, एस्टर्स बनना शुरू हो गए हैं। एस्टर्स कहा जाता है इन छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स को जो पीछे निकल के आते हैं। They are simply known as the asters. और आपके जो क्रोमैटिड्स हैं वो कंडेंस होने लगे हैं। अभी पूरे कॉइल नहीं हुए, लेकिन इतना है कि इनमें आपको दो दो सिस्टर क्रोमैटिड्स आराम से देखने को मिल सकती हैं। तो यही चीज एनसीईआरटी ने बताई कि पहले अर्ली प्रोफेज होगा, पोल की तरफ जाने लग जाएंगे, अनटैंगल सुलझने लग जाएंगे। प्रोफेज के एंड तक अगर आओगे तो nuclear membrane, nucleolus, ER, Golgi ये सब नहीं मिलेंगे, स्पिंडल फाइबर और एस्टर बनने लग जाएंगे। हर क्रोमोसोम इतना कॉइल हो चुका है, माइटोटिक क्रोमोसोम बन चुका है, दो दो क्रोमैटिड दिखने लग जाएंगी। वहीं चीजें ओवरलैपिंग मैनर में होती जाएंगी। मेटाफेज पे जब हम आएंगे, जब हम मेटाफेज पे आते हैं तो मेटाफेज पे एनसीईआरटी ने कहा ये सेंट्रोसोम्स बन गए हमारे। अब जो मेरे क्रोमोसोम्स हैं वो कॉम्पैक्ट होते जा रहे हैं, क्रोमोसोम्स कॉम्पैक्ट होते जा रहे हैं। हर क्रोमोसोम पे आपको पता है सेंटर में सेंट्रोमियर मिलता है। हर सेंट्रोमियर में आपने पढ़ा है सेंट्रोमियर के पास डिस्क होती है नोन एज काइनेटोकोर, और ये स्पिंडल फाइबर्स इनसे चिपकते जा रहे हैं। Spindle fibers are connecting with these.
इस तरीके से स्पिंडल फाइबर चिपक जाएंगे। तो अब स्टार्टिंग में तो क्या होगा, ये रैंडमली इधर उधर से पकड़े हुए हैं और हर तरफ से इनकी खींचातानी खींचातानी चलती रहेगी। Every single chromosome is now attached to spindle fibre from both poles. और अभी तो सब फैले हुए हैं, खींचतान खींचतान करके साइटोप्लाज्म में बीच में आ जाएंगे। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन खत्म हो चुकी है, तो साइटोप्लाज्म न्यूक्लियोप्लाज्म सिंगल यूनिट हो चुकी है। ओवरऑल इसको हम साइटोप्लाज्म ही कह रहे हैं। तो यह है ट्रांजिशन टू मेटाफेज। और एक टाइम आएगा, एक टाइम मेरे पास आएगा जब ये सारे के सारे मैक्सिमम कॉम्पैक्ट होके बिल्कुल बीचों बीच आ चुके होंगे, एकदम सेंटर में। अभी भी इन सबके सेंट्रोमियर से ये कनेक्टेड है एक साथ। और मैंने कहा था दोनों तरफ क्या है, काइनेटोकोर की disc. We have the disc of kinetochore on both the sides. खींचातानी खींचातानी इतनी करी, करते करते इन सब को एक सेंट्रल अलाइनमेंट मिल गई, बिल्कुल सेंट्रल अलाइनमेंट में आ चुके हैं। दिख रहा है, एकदम सेंटर में आ गए हैं, एकदम सेंटर। इसी को मेटाफेजिक प्लेट या इक्वेटोरियल प्लेट बोल देते हैं, द सेंट्रल अरेंजमेंट। तो आपके पास पहले रैंडम थे, यहां से शुरुआत हो रही है, क्रोमेटिन के फॉर्म में, सारे उलझे हुए हैं। सबसे पहले तो सुलझने लगे, सेंट्रोसोम पोल पे जाने लगे, फिर थोड़ा थोड़ा आप आगे गए तो कुछ टाइम बाद इसमें से माइक्रोट्यूब्यूल्स निकल रहे हैं। ये जो आगे की तरफ आते हैं इनको एनसीईआरटी ने रेफर किया है एज स्पिंडल फाइबर, और जो पोल्स पर पीछे पीछे रह गए हैं एनसीईआरटी ने रेफर किया है एस्टर। फिर यही चीज जब पूरी मेम्ब्रेन खत्म हो जाएगी और ये कॉम्पैक्ट होके स्पिंडल से चिपक जाएंगे तो शुरू हो गया मेटाफेज। यही मेटाफेज थोड़ा आगे जाता है तो सारे के सारे क्रोमोसोम, सारे के सारे सेंट्रोमियर्स सेंटर में अलाइन हो चुके हैं। इसको बोलते हैं मेटाफेजिक प्लेट। फिर यहां से जब आप आगे जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आप न्यू फेज में एंटर कर जाएंगे, उसका नाम रख दिया गया है एनाफेज। एनाफेज को अगर हमें देखना है तो एनाफेज के अंदर क्या मिलेगा?
एनाफेज में ये सेंट्रोमियर्स एक दूसरे से अलग होने लग जाते हैं। स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर फीचर है इनका। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। क्या छोड़ा था लास्ट डायग्राम? यहाँ पे मान लो मैं हूं, मैं सेंटर में आ गया हूं, दोनों तरफ से पकड़ लिया गया हूं। अब दोनों तरफ से सेम टाइम पे खींचा जाएगा तो बीच में से एकदम स्प्लिट, सेंटर से एकदम स्प्लिट हो जाता है बहुत क्लीन तरीके से। नेचर सारा काम बहुत साफ सफाई से करता है। तो एनाफेज में सेंट्रोमियर्स स्प्लिट हो जाते हैं, सेंट्रोमियर्स स्प्लिट, एक दूसरे से सेंट्रोमियर्स अलग हो गए। क्या कहा था, किनके थ्रू कनेक्टेड है ये? काइनेटोकोर्स के थ्रू। ये काइनेटोकोर्स के थ्रू कनेक्टेड थे ना। अब क्या होगा, ये जो सिस्टर क्रोमैटिड्स थी, दो कॉपीज को सिस्टर क्रोमैटिड कहते हैं जो एक साथ चिपकी हुई हैं, ये सिस्टर क्रोमैटिड्स अलग हो गई। तो ये वन दो में स्प्लिट हो चुका है। Now these are two daughter chromosomes. दूसरा वाला वन भी दो में स्प्लिट हो गया, ये टू भी दो में स्प्लिट हो गया और ये वाला टू भी दो में स्प्लिट हो गया। तो पहले तो उनको कॉम्पैक्ट करके बीच में लाया गया, धक्का मार मार के जबरदस्ती बीच में भेजा है, और फिर बीच में भेजने के बाद धोखा कर दिया, हर सिस्टर को एक दूसरे से अलग कर दिया, सिस्टर अलग। तो पहले उनको बीच में लाए और फिर एकदम ठड़ैक सबको अलग करके छोड़ दिया। तो जब ये अलग हो रहे होते हैं तो इसको साइंटिस्ट ने एनाफेज नाम दे दिया। और क्या दिख रहा है यहाँ पे, पहले तो सेंटर के बीच धक्का दिया जा रहा था, अब ये पोल्स की तरफ खींचे जा रहे हैं। और हर तरफ आप देख सकते हो कि सेंट्रोमियर आगे है और आर्म्स पीछे पीछे आ रही हैं। तो एनसीईआरटी ने लिखा है centromere is at the leading edge, हर तरफ आगे की तरफ सेंट्रोमियर है और आर्म्स पीछे लहराते हुए आ रही हैं उसके। तो centromere leads and arms trail behind. और फिर अगले पार्ट पे जाएंगे तो उसको नाम दे दिया टीलोफेज। टीलोफेज की अगर हम बात करें तो टीलोफेज पे आते आते वो जो सारे स्पिंडल्स थे उनका डिस्ट्रक्शन हो चुका होगा।
और बिल्कुल प्रोफेज का उल्टा है, यहां पे एक नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनने लग जाती है, नए न्यूक्लियोलस की असेंबली होने लग जाती है, नया नया न्यूक्लियोलस बनने लग जाएगा। जितने क्रोमैटिन कंडेंस हो रहे थे प्रोफेज में वो डीकंडेंस हो जाएंगे, कॉइल हो रहे थे अनकॉइल हो जाएंगे, कंडेंस हो रहे थे तो डीकंडेंस हो जाएंगे। अनटैंगल, अनटैंगल मतलब सुलझना, अब वापस से टैंगल हो जाएंगे, वापस से उलझ जाएंगे। तो यहां पे मुझे क्या दिखेगा, वन वन टू टू की एक एक कॉपी सबके पास आई है, हर वन की एक एक कॉपी। तो वापस से ये वाला वन, वापस से ये दूसरा वाला वन, वापस से एक टू, वापस से एक टू, सब वापस उलझ चुके हैं। दूसरे न्यूक्लियस का भी एक वन, दूसरा वाला वन, एक और टू वाली कॉपी, दूसरी टू वाली कॉपी, सब वापस से उलझने लग गए हैं। और फिर इसके बाद एंड आ जाएगा, ऑपोजिट पोल्स पे क्लस्टर होके नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से कवर हो गए। इस पॉइंट पे कैरियोकाइनेसिस खत्म। हमने कहा था कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस दो पार्ट हैं। हमने देख लिया माइटोसिस में कि प्रोफेज के दो पार्ट हैं, मेटाफेज के दो पार्ट हैं। एनाफेज में करा दी स्प्लिटिंग, और स्प्लिटिंग के बाद दो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स उनको घेर दिया, और अब लास्ट में क्या आ जाएगा, इनकी साइटोकाइनेसिस। अगर तो एक प्लांट सेल की बात स्टार्ट करें तो एक प्लांट में तुम्हें पता है सबसे आउटर मोस्ट क्या होती है, मिडिल लैमेला होती है। फिर तुम्हें पता है प्लांट में बाहर एक स्ट्रक्चर और है, सेल की वॉल, और इसके बाद यहां पे अंदर एक फ्लेक्सिबल सी फ्लूइड सी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो सबसे बाहर मिडिल लैमेला, मिडिल लैमेला के बाद सेल वॉल, और सेल वॉल के बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है भाई, इधर एक न्यूक्लियस रेडी हुआ, उसके अंदर सारा जेनेटिक मटेरियल, दूसरा न्यूक्लियस रेडी हुआ, यहां सारा जेनेटिक मटेरियल, लेकिन सेल वॉल और मिडिल लैमेला रिजिड हैं, इनको तुम पिचका नहीं सकते, तुम इनको पिचका नहीं सकते। तो एनसीईआरटी बस ये कहती है कि यहां पे सेल वॉल की फॉर्मेशन सेंटर से बाहर की तरफ जाती है। तो होता क्या है, बहुत सारे ट्यूबुलिन प्रोटीन्स आते हैं बीच में, बहुत सारे माइक्रोट्यूब्यूल्स या ट्यूबुलिन प्रोटीन आए और इन ट्यूबुलिन्स के साथ में आए बहुत सारे गोल्जी बॉडी। बूंदी का लड्डू जैसा बन गया ना यहाँ पे, एकदम बढ़िया, भूख लग जाएगी अब तुमको। तो बहुत सारा ट्यूबुलिन या माइक्रोट्यूब्यूल्स जिसे कहते हैं और गोल्जी बॉडी, ये सब बीच में आ चुके हैं। ये कहते हैं रुक जाओ, हम बनवाते हैं सारी चीज। अब ये क्या करते हैं, बहुत अच्छे क्राफ्टमैन है ये, समझो बहुत अच्छे बिल्डर हैं, बहुत अच्छे मजदूर हैं ये। ट्यूबुलिन कहता है मैं सॉलिड सपोर्ट दे रहा हूं, गोल्जी कहता है तुम सपोर्ट दो, मैं तुम्हारे ऊपर चीजें सिक्रीट करते हुए चलती हूं। तो शुरू हो जाते हैं दोनों के दोनों एक साथ। ये सेंटर से बाहर की तरफ दोनों डायरेक्शन में मिडिल लैमेला बनाते हुए जाते हैं, अंदर से बाहर मिडिल लैमेला बनाते हुए जाएंगे और एग्जिस्टिंग वालों से फ्यूज हो जाते हैं। यही और गोल्जी ट्यूबुलिन, यही गोल्जी ट्यूबुलिन इस तरफ भी, इस साइड भी एक नई सेल वॉल डालते हुए जा रहे हैं, एग्जिस्टिंग सेल वॉल के साथ फ्यूज कर देंगे। दूसरे साइड भी एक सेल वॉल डालते हुए जा रहे हैं, एग्जिस्टिंग वाले के साथ फ्यूज कर देंगे। इधर भी सेल वॉल डाल के एग्जिस्टिंग वाले के साथ फ्यूज्ड, इधर भी सेल वॉल डालते डालते एग्जिस्टिंग वाले के साथ फ्यूज कर देंगे। तो एनसीईआरटी में यही लिखा है कि वो जो मिडिल लैमेला बन रही है, जो दोनों वॉल्स के बीच में है, उसे ही सेल प्लेट कहा गया। अंदर से बाहर की तरफ मूवमेंट्स चल रही हैं, तो सेंट्रीफ्यूगल डिवीजन है। और तो और ये एक नई प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी डालते हुए जाते हैं और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को कॉन्टिन्यूअस कर लेते हैं। तो बीच में ये जो ओपनिंग खुली रह गई है, यही तुम्हारी प्लाज्मोडेस्माटा बन जाती है। तो प्लांट के अंदर जो साइटोकाइनेसिस चल रही है वो इस तरीके से चलती है। This is the plant cytokinesis. दो सेल डिवाइड हो गई, मिडिल लैमेला भी आ गई, सेल वॉल भी आ गई, प्लाज्मा मेम्ब्रेन आ गया। ये पूरा एक स्ट्रक्चर बन जाता है प्लाज्मोडेस्माटा बनाने के लिए, कॉन्टिन्यूअस साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन। वहीं पे अगर एनिमल को हमें देखना हो कि एनिमल कैसे डिवाइड करेंगे, तो बहुत इजी है। एनिमल में तो कोई कॉम्प्लेक्सिटी नाम की चीज ही नहीं है। एनिमल में सीधा क्या है, आउटर मोस्ट एक फ्लेक्सिबल प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, भाई इधर एक न्यूक्लियस बन गया, इधर एक न्यूक्लियस बन गया। अब यहां पे माइक्रोट्यूब्यूल्स का रोल नहीं आएगा, लेकिन यहां पे रोल आएगा एक्टिन का। एक्टिन के मेंबर्स इस तरीके से जुड़ जुड़ के रिंग बना लेते हैं एक, तो यहां माइक्रोफिलामेंट का रोल है। यहां गोल्जी और माइक्रोट्यूब्यूल या ट्यूबुलिन आए थे, वो अंदर से बाहर की तरफ जा रहे थे और चीजें बनाते गए। यहां पे एक्टिन चारों तरफ आके इकट्ठा हो गया और अंदर की तरफ स्क्वीज होने लग जाएगा। तो थोड़ी देर बाद ऐसा लगता है देखने में, यार ये सेल को क्या हो रहा है, ये सेल तो एक अंदर ही अपने गड्ढे में जाता जा रहा है। तो इसी को हम बोल देते हैं फरो। तो एनिमल के अंदर एनसीईआरटी ने नाम दिया सेल फरो मेथड, यहां पे नाम आता है फरो मेथड। और प्लांट में सॉलिड प्लेट जैसे स्ट्रक्चर्स बनते हैं, तो यहां नाम आता है सेल प्लेट मेथड। ये एक्टिन स्क्वीज होके अंदर आता रहेगा, आता रहेगा, आता रहेगा और सेल को अंदर जोड़ देगा एक टाइम पे। एक टाइम जब ऐसा आएगा तो ये दोनों की दोनों सेल्स एक दूसरे से अलग हो चुकी होंगी। तो बस यही डिफरेंस है एनिमल और प्लांट के साइटोकाइनेसिस में। फिर एनसीईआरटी ने कहा ऐसी भी कंडीशन एग्जिस्ट करती है जहां पे कैरियोकाइनेसिस होगी लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं होगी। There will be no cytokinesis. फिर से एक न्यू कैरियोकाइनेसिस हो जाएगी। तो न्यू कैरियोकाइनेसिस हुई तो चार न्यूक्लियस बन गए। फिर से साइटोकाइनेसिस कैंसिल और एक न्यू कैरियोकाइनेसिस। तो मल्टीपल न्यूक्लियस बनते ही जा रहे हैं, बनते ही जा रहे हैं। यही प्रोसेस रिपीटेडली चलती जा रही है। कैरियोकाइनेसिस हो रहा है, साइटोकाइनेसिस नहीं। कैरियोकाइनेसिस हुआ, साइटोकाइनेसिस नहीं। इनको कहते हैं free nuclear divisions. Karyokinesis is not followed by cytokinesis. तो अब जो आपके पास ये मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन आती है, इस मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन को एनसीईआरटी ने नाम दे दिया सिंसाइटियम, सिंसीशियम, दोनों चीज बोल लो बट दिमाग में रख लेना कि है क्या। तो सिंसीशियम बोलो, सिंसाइटियम बोलो, it is a multi nucleate condition. Karyokinesis हो रही है, साइटोकाइनेसिस नहीं होती इसमें, ठीक है। फिर एनसीईआरटी ने इंपॉर्टेंस बताई कि भाई क्यों जरूरी था आपको माइटोसिस कराना। तो जितना भी आपके बॉडी में रिपेयर होना है, हीलिंग है, रीजनरेशन है, वो सारी होती है माइटोसिस से ही। हमारा जो माइटोसिस है, माइटोसिस को नाम मिला है इक्वेशनल डिवीजन, क्योंकि ये क्रोमोसोम नंबर इक्वल रखता है। इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं, क्रोमोसोम का नंबर सेम रखता है। डिप्लॉइड के बच्चे डिप्लॉइड, हैप्लॉइड के बच्चे haploid, same identical genetic complement के साथ, कोई वेरिएशन लेके नहीं आता। कोई भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होनी है यूकैरियोट में, हर टाइप की एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट्स के अंदर सारा का सारा वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन सब माइटोसिस कराता है। सेल का सारा का सारा हीलिंग, रिपेयर, रीजनरेशन कराता है। जाइगोट से एम्ब्रियो बना के एक पूरा का पूरा मल्टी सेल ऑर्गेनिज्म बनाने का काम सारा माइटोसिस होता है। रिस्टोर कर देता है आपके लिए न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक रेशियो को। ये लास्ट वाला पॉइंट बड़ा ट्रिकी लगता है बच्चों को, बट इसको ऐसे समझो, आपका एक सेल है, सेल क्या है, एक गोला है ना बड़ा सा, उसके अंदर न्यूक्लियस भी क्या है, एक गोला है बड़ा सा, तो एक स्फेयर के अंदर दूसरा स्फेयर है। अब इन दो स्फेयर्स का जो रेशियो है, वॉल्यूम का जो रेशियो है, ये स्पीशीज टू स्पीशीज, उनके सेल टू सेल अलग अलग प्री डिसाइडेड है। आपके स्टमक के सेल का एक रेशियो होगा, स्किन सेल का कुछ रेशियो होगा, माउथ के सेल का कुछ रेशियो होगा। Each and every cell of the body has its own nucleocytoplasmic ratio, तो ये उनके वॉल्यूम की रेशियो है। अब एस फेज के अंदर न्यूक्लियस में कितना कुछ हो रहा है, इंटरफेज में साइटोप्लाज्म में कितना कुछ हो रहा है, जब ये सारी चीजें हो रही होती हैं तो सेल का ये रेशियो बिगड़ जाता है। अब वापस से चीजों को इक्वल बांट दोगे तो जो ओरिजिनल रेशियो थी वो मिल जाएगी, तो वो इक्वल बांटने का काम माइटोसिस कराता है। और जैसा हमने कहा अगर सेल को डिवाइड करने का मन नहीं है, अगर सेल नहीं चाहता कि मैं डिवाइड करूं, तो वो जाके बैठ जाएगा क्वाइसेंट स्टेज में। इस स्टेट में जाके चुपचाप पड़ा रहेगा। cell division के रिस्पेक्ट में ये इनएक्टिव हो जाता है, लेकिन मेटाबॉलिज्म के रिस्पेक्ट में ये अभी भी एक्टिव है। तो कई सारे सेल्स जो cell cycle से बाहर चले जाते हैं वो इसमें बैठे हुए हैं। कार्डियक सेल्स हैं, न्यूरॉन्स हैं, प्लांट में प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज हैं। तो ये सब के सब क्या है? जी नॉट स्टेट में। जब सेल को जरूरत पड़ती है, कार्डियक और न्यूरॉन तो नहीं आते, बट प्लांट में जो प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज के सेल्स हैं, जरूरत पड़ने पर वो वापस से cell cycle में आ सकते हैं। तो परमानेंट एग्जिट भी हो सकता है, इन दोनों के अंदर परमानेंट एग्जिट है और इनके अंदर टेम्पररी एग्जिट है। कुछ मेंबर्स चाहें तो वापस cell cycle में आके पढ़ेंगे एनाटॉमी में, कुछ प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज वापस cell cycle में आके सेकेंडरी मेरिस्टेम्स बना देती हैं। इंटरफैस्टिकुलर कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम, तो वो प्राइमरी परमानेंट टिश्यू वापस cell cycle में आ रही थी इसलिए थी। तो यह है हमारा जी नॉट की स्पेशलिटी। फिर एनसीईआरटी ने एक और चीज बताई है कि ये जो माइटोसिस है, अगर तो आप बात करो प्लांट्स की, तो प्लांट्स के अंदर डिप्लॉइड और हैप्लॉइड दोनों सेल्स दिखाएंगे। लेकिन अगर आप बात करो एनिमल्स की, it is shown by diploid non reproductive cells. Non reproductive cells को कहा जाता है सोमैटिक सेल्स। तो माइटोसिस का एक नाम इक्वेशनल डिवीजन के अलावा सोमैटिक cell division भी है। एनिमल के नॉन रिप्रोडक्टिव सेल को कहते हैं, या फिर it will be shown by undifferentiated germ cell, undifferentiated germ cell. Primary spermatocyte और प्राइमरी oocyte खुद माइटोसिस करके तो ग्रो कर सकते हैं, लेकिन एक बार वो डिफरेंशिएशन करने लग जाए, मतलब मियोसिस पे चल जाएं, फिर उनका जो हैप्लॉइड एग है या हैप्लॉइड स्पर्म है वो माइटोसिस नहीं करता। एनिमल में डिप्लॉइड सेल्स में माइटोसिस होती है।
not seen in haploid cells. लेकिन मैंने कहा है चीजों के एक्सेप्शन होते हैं, तो इसी का जो आपका एक्सेप्शन है वही एक्सेप्शन बन जाता है हमारा पार्थेनोजेनेसिस। हनी बी में फीमेल गैमीट हैप्लॉइड है, अनफर्टिलाइज रहता है, तो वो ड्रोन बन जाता है, मेल ड्रोन। तो वहाँ एक केस है जहाँ हैप्लॉइड सेल ने माइटोसिस की एनिमल्स में, वरना एनिमल्स में डिप्लॉइड सेल्स हैं जो माइटोसिस करके दिखाएँगे। फिर आ जाते हैं मियोसिस पे। मियोसिस की अगर हम बात करें तो एनसीईआरटी ने कहा मियोसिस में there are two rounds of nuclear division यानी karyokinesis and two rounds of cell division यानी साइटोकाइनेसिस। लेकिन there is only one round of DNA replication. DNA का जो रेप्लिकेशन है वो सिर्फ और सिर्फ एस फेज में होगा। और ये जो कह रहे हैं दो बार कैरियोकाइनेसिस चल रही है, यही होती है हमारी meiosis 1 and meiosis 2। ओवरऑल जब भी हम बात करते हैं मियोसिस की तो हम देखेंगे कि यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है, तो इसको रिडक्शन डिवीजन कहा एनसीईआरटी ने, इसको रिडक्शन डिवीजन बोला। माइटोसिस क्रोमोसोम नंबर हाफ नहीं कराता, कांस्टेंट रखवाता है, तो उसको इक्वेशनल और इसको रिडक्शनल कहा, ठीक है। और एनसीईआरटी ने ये तक बोला है कि ये जो मियोसिस 2 है ये माइटोसिस जैसा ही है, इसका मतलब ये अपने आप में इक्वेशनल है, और असली में जो क्रोमोसोम नंबर हाफ हो रहा है वो तो मियोसिस 1 करा ही देता है। तो ओवरऑल मियोसिस तो होती है, उसके अंदर मियोसिस 1 कराता है, मियोसिस 2 क्रोमोसोम नंबर को और हाफ नहीं करा सकता, वो उसको इक्वेशनल वे में ट्रीट करके देता है।
मियोसिस वन, मियोसिस टू, और मैंने कहा था वो जो चार अक्षर हैं वो कॉमन है, P M A T, P M A T. Difference बस आता है कि यहां पे क्या हो जाएगा, प्रोफेज वन, यहां आप बोलोगे metaphase one, anaphase one, telophase one, prophase two, metaphase two, anaphase two, telophase two. और फिर एनसीईआरटी ने बताया कि ये जो प्रोफेज वन है ये और कॉम्प्लेक्स और और लंबा है, और ये डिवाइडेड है पांच स्टेजेस में। मैंने खुद इसको याद रखा हुआ है, लाओ जरा पैसे दे दो से। तो लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन, डायकाइनेसिस। लाओ जरा पैसे दे दो, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. Last वाले में टीन नहीं आता, बाकी सब में टीन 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 आता रहता है। ठीक है, बहुत आराम से, बहुत इजी तरीके से इसको भी देखते हैं। यहां पे भी अगर हमें फ्लो देखना हो तो फ्लो वही है, जी वन में रहा होगा सेल, फिर एस में गया होगा, फिर जी टू में गया होगा, फिर वो आएगा मियोसिस वन में। तो वही जी टू की जो कंडीशन थी ना, two N is equal to four, उसी को देख रहे हैं हम, वही कंडीशन हम वापस से देख रहे हैं। एस फेज के अंदर, एस फेज के अंदर हमारा सेंट्रोसोम डुप्लीकेट हो चुका होगा। ये एक थ्रेड वन की, ये दूसरी थ्रेड वन की, ये थ्रेड टू की और ये भी थ्रेड टू की। भाई तुम्हें भी यहाँ पे दिख रहा है ना, कुछ भी साफ दिख ही नहीं रहा, हर चीज गुच्छे में है। और तो और न्यूक्लियोलस वगैरह सब दिख रहा है। तो जी टू के अंदर हम यहां से एंटर करने वाले हैं, तो एक एक करके आगे बढ़ना शुरू करते हैं।
सबसे पहले देखते हैं मियोसिस वन का प्रोफेज वन। खुद ये पांच स्टेजेस में डिवाइडेड है। तो एक, दो, तीन, सर्कल का साइज छोटा करना पड़ेगा, एक, दो, इधर तीन, इधर चार और ये इधर पांच। ठीक है, पांच स्टेजेस को एक सिंगल डायग्राम में, एक सिंगल फ्लो चार्ट में देखने की कोशिश करते हैं। अब स्टार्टिंग में क्या क्या है ये हमारे, भाई ये पहला वाला मुझे बनाना है लेप्टोटीन, सेकंड वाला मेरा बनेगा जाइगोटीन, तीसरा वाला बनेगा मेरा पैकेटीन, यहां मुझे दिखाना है अपना डिप्लोटीन, और ये लास्ट वाले पे मुझे दिखाना है डायाकाइनेसिस। सिर्फ और सिर्फ डायाकाइनेसिस है जहां पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस वगैरह नजर नहीं आता, बाकी सब में बाकी सब के अंदर न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सब नजर आएंगे। सिर्फ डायकाइनेसिस में नजर नहीं आएगा। हर स्टेट में क्या होता जाएगा, ये जो सेंट्रियोल्स और सेंट्रोसोम्स है ना, पहली बात तो ये हर स्टेज में धीरे धीरे एक दूसरे से दूर जाते रहते हैं, धीरे धीरे दूर जाते रहेंगे। डायाकाइनेसिस है जब ये बिल्कुल पोल्स पे पहुंच जाएंगे, और पोल पे पहुंचने के बाद अब यहां पे इसे माइटोटिक स्पिंडल ना बोल के मियोटिक स्पिंडल बोल दिया जाएगा। तो वो चीज खाली डायाकाइनेसिस में होगी, लेकिन धीरे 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 ये पोल्स पे मूव करते चले जाते हैं। सेम चीज स्टार्टिंग में हर डायग्राम में मैं बस न्यूक्लियोलस के लिए ये निशान लगा देता हूं, लास्ट वाले में नहीं लगेगा। अब क्या होगा, जी टू पे सेल ऐसा दिख रहा था लास्ट में, सब कुछ उलझा हुआ है, कुछ भी सुलझा हुआ नहीं है। लेप्टोटीन की अगर हम बात करें तो एनसीईआरटी ने बोला लेप्टोटीन में कॉइलिंग शुरू हो जाती है, तो ये जो धागे हैं ये सुलझने लग जाते हैं। पहले उलझे हुए थे, लेप्टोटीन का फीचर है कि ये सुलझने लग जाते हैं, और माइक्रोस्कोप में जब देखते हैं तो इनमें हल्का हल्का इनके बीड्स जैसे स्ट्रक्चर दिखते हैं, तो इसको बोल दिया जाता है beads on string appearance. They start showing beads on string appearance. Lepto के बाद जाइगोटीन में आते हैं, तो जब जाइगोटीन में आते हैं ना, तो यहाँ पे दो सिस्टर क्रोमेटिड हैं, दिखेंगे नहीं। यहाँ भी दो सिस्टर क्रोमेटिड हैं, दिखेंगे नहीं। एक चेंज हम करते हैं तुरंत, यहाँ पे एक क्रोमेटिन का कलर चेंज कर देते हैं। एक क्रोमेटिन का कलर चेंज कर रहे हैं जस्ट दिखाने के लिए कि वो दूसरे पेरेंट का है। डायग्राम में आसानी होगी हमें क्रॉसिंग ओवर समझने में। अपने डायग्राम की आसानी के लिए हम इसको चेंज कर दे रहे हैं। वन वन टू टू अभी भी है, two one is equal to four अभी भी है। एक वन कंडेंस हुआ, ये दूसरा वन भी कंडेंस हो रहा है और सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं, लेकिन अभी क्लियरली वो क्रिस्टल सिस्टर क्रोमेटिड दिखते नहीं है आपको। ये वन की एक कॉपी, ये वन की दूसरी कॉपी, और ऐसे ही कंडेंस हो करके ये एक सिस्टर क्रोमेटिड, ये दूसरा सिस्टर क्रोमेटिड, ये टू की कॉपी और ये दूसरा वाला टू। मैंने सिस्टर कॉपीज बनाई है बट वो तुम्हें भी नहीं दिख रही क्योंकि माइक्रोस्कोप में भी नहीं दिखती हैं। ये पेयर करने लगते हैं। इस प्रोसेस को नाम दिया जाता है synapsis. The process of pairing का नाम है साइनाप्सिस। और ये जिस प्रोटीन की मदद से होती है, these proteins are referred as synaptonemal complex. एक, एक जिप जैसा स्ट्रक्चर है, जैसे जैकेट में जिप लगी होती है ना, वैसे जिप जैसे स्ट्रक्चर्स हैं।
इनसे ये आके जुड़ जाते हैं। They are zip like structures, आके जुड़ गए। और हर पेयर में आपको दो ही धागे साफ दिख रहे हैं, तो इसको कहते हैं बाईवैलेंट अपीयरेंस। इस अपीयरेंस को कहा जाता है बाईवैलेंट अपीयरेंस। है इसमें टोटल चार क्रोमैटिड, दो एक के पास, दो दूसरे के पास। इस वन के पास भी दो क्रोमैटिड, इसके पास भी दो क्रोमैटिड, पूरे बाईवैलेंट में चार क्रोमैटिड, लेकिन दिख दो रहे हैं, तो इसलिए इनको कहते हैं बाईवैलेंट अपीयरेंस। यही जब पैकेटीन स्टेज पे जाते हैं तो पैकेटीन पे इतनी कंडेंसेशन हो गई है, इतनी कंडेंसेशन तो हो गई कि क्रोमैटिड्स एक दूसरे से अलग दिखने लग गए हैं। क्रोमैटिड्स साफ-साफ एक दूसरे से अलग दिखने लग गए हैं। साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स वाला प्रोटीन पहले से था जिसने इनको चिपका के रखा हुआ है एक दूसरे से। अब एक नई चीज आ जाती है यहाँ पे जिसे एनसीईआरटी ने नाम दिया रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल। इस रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल के पास रिकॉम्बिनेज एंजाइम है, इस एंजाइम से क्रॉसिंग ओवर होती है। तो crossing over takes place in pachytene. Material, दो नॉन सिस्टर क्रोमैटिड अपना मटेरियल एक्सचेंज कराती हैं यहाँ पे। अगर क्रॉसिंग ओवर बस मैं तुम्हें अलग से दिखाने की कोशिश करूं तो कुछ ऐसा सा मामला चल रहा है। मान लो अगर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल यहां बना है तो इतने एरिया में रिकॉम्बिनेशन चलेगी। ये क्या करता है, डीएनए को खोल के ना अनकॉइल कर देता है। डीएनए को खोल के अनकॉइल कर देता है। और कनेक्शन कैसे लगते हैं, क्रॉस कनेक्शन। ये वाला पिंक इस ग्रीन के साथ जुड़ जाएगा और ये वाला ग्रीन इस पिंक के साथ जुड़ जाएगा। इसीलिए इसको कहते हैं crossing over recombination. Cross over मतलब अदला बदली, रिकम्बाइन, ये कॉम्बिनेशन टूट के कुछ और नया कॉम्बिनेशन बन गया। तो this event is known as crossing over. लेकिन दिख नहीं सकता। क्यों नहीं दिख सकता? क्योंकि यहीं पर सारे साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स के प्रोटीन्स हैं जिसने इनकी पेयरिंग करा रखी है।
यहां पर तुम्हें रिकॉम्बिनेज एंजाइम वाला रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल दिखेगा। तो क्रॉसिंग ओवर पैकेटीन पे होती है, तुम देख नहीं पाते। तो ये चीज़ है यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखना है इसको कि क्रॉसिंग ओवर जब हो रही थी तो क्या हो रहा था। लेकिन यहाँ पे चार थ्रेड साफ दिखते हैं, तो इसको एनसीईआरटी कहती है टेट्राड अपीयरेंस। चार धागे वाली अपीयरेंस, दो धागे वाली अपीयरेंस, तो bivalent appearance, tetrad appearance. G two के टाइम से सिस्टर क्रोमेटिड्स बन चुके हैं, एस फेज के टाइम से सिस्टर क्रोमेटिड बन चुके हैं। दिखने कब शुरू होते हैं वो बात है। पहले एक साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की मदद से जोड़ के रखना पड़ा था, अब जब क्रॉस ओवर हो ही चुके हैं तो खुद ही जुड़ चुके हैं। तो डिप्लोटीन की पहचान है कि वो जो साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स है वो सारा का सारा खत्म हो जाता है। ये वाला वन, ये था मेरा टू, ये रहा दूसरा वन, ये रहा दूसरा two. Synaptonemal complex dissolves. The homologous pair separates except at the site of crossing over. अगर बहुत ध्यान से तुम सब देखो तो तुम्हें भी बोर्ड पे ये एक्स जैसे स्ट्रक्चर दिख रहे हैं। इन्हीं एक्स शेप स्ट्रक्चर्स को बोला जाता है chiasmata. They are the site of crossing over. यहां पर क्रॉसिंग ओवर हुई है। रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल पैकेटीन में बता देता है कि कहां पर क्रॉसिंग ओवर होने वाली है। तो crossing over takes place in pachytene, but the chiasmata is visible in diplotene. Vertebrate की जो ऊसाइट्स हैं, एग मदर सेल्स हैं, वो डिप्लोटीन पे महीनों या सालों के लिए अरेस्ट होके पड़ी रहती हैं। और फिर लास्ट स्टेट जो आई प्रोफेज वन की, उसमें nuclear membrane, nucleolus, ER Golgi disappear. अब बोलोगे मियोटिक स्पिंडल्स आ गए हैं, क्रोमोसोम कंडेंस होते जा रहे हैं और अब वो इतने कंडेंस हो गए कि उनका जो कायज्मेटा है वो बिल्कुल टिप्स पे से जा चुका है, एकदम टिप पे से बस जुड़ा हुआ है, ये एकदम टिप पर जुड़ा रह गया है। तो इसको कहते हैं टर्मिनलाइजेशन ऑफ कायज्मेटा। पहले ऐसा था, क्रोमोसोम कंडेंस होता जा रहा है, होता जा रहा है, तो कायज्मेटा धीरे धीरे टिप्स पे जा रहा है और फिर डायकाइनेसिस में खाली टिप्स पे से जुड़ा है। लास्ट स्टेट आएगी तो ये बिल्कुल अलग हो चुका होगा। तो ये प्रोफेज वन का पूरा diagrammatic representation, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. इस डायाकाइनेसिस के बाद ये आगे चला जाएगा मेटाफेज वन पे। तो अगली स्टेट जो हम देख रहे हैं।
मेटाफेज वन, फिर आएगा एनाफेज वन, फिर आएगा टीलोफेज वन। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन न्यूक्लियोलस टूटना शुरू हो गया था ना। अब मेटाफेज वन पे क्या दिखेगा तुम्हें? अब मेरे जो क्रोमोसोम्स हैं फुल्ली कंडेंस हो चुके हैं, ये वन की कॉपी, ये टू की कॉपी, लेकिन जब ये अलग होंगे ना तो अब इनके साथ जेनेटिकली एक्सचेंज्ड पोर्शन आया होगा। ये वन की कॉपी, ये टू की कॉपी, और ये जेनेटिक मटेरियल हो चुका है एक्सचेंज। तो क्रॉसिंग ओवर की वजह से मटेरियल चेंज हो गए। अब स्पिंडल फाइबर एक एक साइड के ही काइनेटोकोर से जुड़े हुए हैं, हर क्रोमोसोम के दोनों तरफ स्पिंडल जुड़े ही नहीं, क्योंकि जाइगोटीन में जो पेयरिंग हुई तो यहां तक भी वो पेयर में आए। तो अब इनकी डबल मेटाफेज प्लेट है, दो रो में आए हैं, single row single metaphase plate, double row में आए तो डबल मेटाफेज प्लेट। एनाफेज में खिंचने शुरू हो जाएंगे, लेकिन होमोलोगस पेयर अलग होगा, सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग नहीं होगी यहां पे। होमोलोगस पेयर अलग होगा। ये पूरा का पूरा वन एक तरफ, पूरा का पूरा टू एक तरफ, पूरा का पूरा one along with the sister chromatid एक तरफ, ये पूरा का पूरा two along with the sister chromatid एक तरफ, इसका न्यू जेनेटिक पोर्शन, इसका न्यू जेनेटिक पोर्शन, इसका जेनेटिक पोर्शन, इसका जेनेटिक पोर्शन। तो एनाफेज वन का फीचर है separation of homologous pair of chromosome. तो लेफ्ट साइड में वन और टू की एक एक कॉपी, राइट साइड में वन और टू की एक एक कॉपी। और टीलोफेज वन जब आएगा तो स्पिंडल फाइबर्स वगैरह खत्म, एक नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, एक और नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। और एनसीईआरटी ने कहा कि अब जो आपके क्रोमोसोम्स हैं वो फुल्ली डीकंडेंस नहीं होते जैसे इंटरफेज में होते थे, पूरा डीकंडेंस नहीं होंगे, ये थोड़ा थोड़ा अनकॉइल हो जाते हैं।
टू की एक ही कॉपी है, वन की एक ही कॉपी है, पूरा अनकॉइल नहीं हो रहे, पार्शियली अनकॉइल हो रहे हैं, क्योंकि इनको एक राउंड ऑफ डिवीजन अभी और करानी है। तो टीलोफेज वन पे एनसीईआरटी ने कहा partially coiling takes place, only a partial coiling is taking place, partial decondensation, partial uncoiling, extremely extended state जो थी उस पे नहीं पहुंचेंगे। टीलोफेज के वन के बाद इनका साइटोकाइनेसिस होगा, प्लांट वाला प्लांट के तरीके से, एनिमल वाला एनिमल तरीके से। और एनसीईआरटी ने कहा कि साइटोकाइनेसिस वन के बाद आपके पास दो सेल्स आएंगे और इन दोनों को एनसीईआरटी ने नाम दिया dyad of cells. Dyad of cell बोल के छोड़ दिया। पूरे अनकॉइल नहीं हो रहे, पार्शियली कॉइलिंग हो रही है बस। अब हम एक चीज दोनों डायग्राम में देख रहे हैं कि दोनों के पास अब सेंट्रोसोम एक एक है, आपको तो दो पोल्स पे चाहिए। तो साइटोकाइनेसिस वन हो जाने के बाद एनसीईआरटी ने कहा कि ये सब के सब एंटर करते हैं इंटरकाइनेसिस। टीलोफेज वन में एनसीईआरटी ने लिखा है कि साइटोकाइनेसिस होता है, इंटरकाइनेसिस होता है। इंटरकाइनेसिस एक शॉर्ट लिव्ड ड्यूरेशन है, यहां पे डीएनए नहीं रेप्लिकेट होता, there is no DNA replication, लेकिन इस पीरियड में तुरंत सेंट्रोसोम बोल लो या सेंट्रियोल बोल लो, उनका डुप्लीकेशन करा दिया जाता है। बिल्कुल मियोसिस जैसा ही इवेंट है। प्रोफेज वन आ जाएगी उसके बाद।
इसी के बाद सीधा स्टार्ट हो जाता है मियोसिस टू। तो आपके पास प्रोफेज टू आ जाएगा, प्रोफेज टू के बाद मेटाफेज टू, फिर एनाफेज टू, फिर टीलोफेज टू। सिंपल डिविजन्स होती जाएंगी। साइटोकाइनेसिस वन दो ये वाले सेल्स आए थे, तो वही सेल्स यहां पर हम कैसे देख सकते हैं? हर सेल के मल्टीपल बच्चे बनते जा रहे हैं। सेम सेट ऑफ इवेंट्स हैं। सेंट्रोसोम डुप्लीकेट करके सबके पास ऑपोजिट पोल्स पर आ चुके होंगे। यहाँ पे हमने सेंट्रोसोम्स को इधर छोड़ा था ना, तो अब ये परपेंडिकुलर वाली साइड इनकी पोल बन जाएगी। कहने का बस ये मतलब है कि ऑपोजिट पोल्स पर ये आ चुके हैं दोनों सेल्स में। तो ये हमने बना दिए सारे के सारे सेंट्रोसोम्स। अब इस वाले में एनसीईआरटी ने यही कहा कि वापस से कॉम्पैक्शन शुरू होने लग जाता है। तो ये रहा एक वन, ये रहा टू, यहाँ पे भी कॉम्पैक्शन शुरू हो जाएगा वन का, कॉम्पैक्शन शुरू हो जाएगा टू का। यहाँ पे भी माइटोटिक स्पिंडल बनना शुरू हो चुका है, यहाँ पे भी माइटोटिक स्पिंडल बनने शुरू हो चुके हैं। तो बस प्रोफेज टू की यही पहचान है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन न्यूक्लियोलस फिर गायब हो जाएंगे, ये कंडेंस होने लग जाएंगे, माइटोटिक या मियोटिक टू के स्पिंडल्स बनने लग जाएंगे। मेटाफेज टू पे आएंगे तो वापस से सिंगल अलाइनमेंट नजर आएगी, सिंगल अलाइनमेंट है, डबल प्लेट नहीं बन रही है, सिंगल प्लेट बना रहे हैं। अपने अपने सेंट्रोमियर पे जो काइनेटोकोर हैं उसके थ्रू स्पिंडल दोनों तरफ जुड़ जाएंगे।
तो बिल्कुल माइटोसिस ही जैसी प्रोसेस चलती हुई नजर आ रही है। सिंगल मेटाफेजिक प्लेट। फिर एनाफेज में क्या होता था? स्प्लिटिंग। तो वापस से यहां पे सिस्टर क्रोमैटिड्स अलग होंगे। अब एनाफेज वन में पूरे होमोलोगस पेयर अलग हुए थे, यहां सिस्टर क्रोमैटिड्स अलग होंगे। वन और वन अलग, टू और टू अलग, वन और वन अलग, टू और टू अलग। तो एनाफेज वन में होमोलोगस पेयर अलग हो गया था, तो वहां पोल पे सिंगल सिंगल कॉपीज गई थी, तो इसलिए वो हैप्लॉइड तभी बन चुका था। सिस्टर क्रोमैटिड अलग नहीं होते, सेंट्रोमियर स्प्लिट नहीं हुआ था। एनाफेज टू में सेंट्रोमियर स्प्लिट हो रहा है, सिस्टर कॉपीज अलग हो रही हैं। और अब जो मेरा टीलोफेज आएगा, इधर एक नई न्यूक्लियर एनवेलप, इधर एक नई न्यूक्लियर एनवेलप, इस सेल में नई न्यूक्लियर एनवेलप, इस सेल में नया न्यूक्लियर एनवेलप। और अब डिवीजन खत्म, तो फुल्ली डीकंडेंस हो जाएंगे एकदम मस्त। ये वन की एक कॉपी और ये टू की एक कॉपी, वन की एक कॉपी, टू की एक कॉपी, लेकिन अब एक एक कॉपीज हो गई हैं। स्टार्टिंग हमने दो दो कॉपीज से करी थी, अब एक एक कॉपी रह गई है। वन की एक कॉपी, टू की एक कॉपी, वन की एक कॉपी, टू की एक कॉपी। तो इस तरीके से टीलोफेज टू के अंदर चार हैप्लॉइड न्यूक्लियस बन चुके हैं। क्यों बने हैप्लॉइड? हैप्लॉइड क्यों बने वो? जब मेटाफेज वन पे पेयर में थे, एनाफेज वन ने पेयर्स को अलग किया है, तो आपके पास अब बाय डिफॉल्ट डायड जब बना था तो वन और टू की एक एक ही कॉपीज हैं, सिस्टर कॉपीज साथ साथ चिपकी हुई हैं। आपकी स्टार्टिंग ही अब डॉटर सेल में यहां से हो रही है, वन की एक कॉपी, टू की एक कॉपी। तो इन्हीं कॉपीज को स्प्लिट करके एक एक कॉपी एक एक न्यूक्लियस को दे दिए। इन सब में जो साइटोकाइनेसिस होगी उसको बोल देंगे साइटोकाइनेसिस टू, और इससे आ जाएंगे आपके पास चार प्रोडक्ट, तो उसको बोल देंगे टेट्राड ऑफ सेल। आपके पास आ जाएंगे टेट्राड ऑफ सेल।
You will get four cells. तो उसको बोल दिया टेट्राड ऑफ सेल। सबके अंदर अपने अपने न्यूक्लियस, लेकिन इन सब के न्यूक्लियस हो चुके होंगे हैप्लॉइड। सबके पास अपने अपने सेंट्रोसोम्स, सबके पास अपने अपने nucleolus, single copy of one, single copy of two, और पहले वाले में मेरे रिकॉम्बिनेशन वाले क्रोमेटिड्स गए। Single copy of one, single copy of two, single copy of one, single copy of two, single copy of one, single copy of two. यहां दिखा दे रहा हूं एक में कि रिकॉम्बिनेशन वाले गए हैं। तो these are the tetrad of cells. ये हैं हमारे चार हैप्लॉइड डॉटर्स। वहां डिप्लॉइड के बच्चे डिप्लॉइड थे, यहां डिप्लॉइड के बच्चे हैप्लॉइड हैं। वहां एक बच्चे से दो बच्चे बने, यहां एक बच्चे से चार बच्चे बन रहे हैं। तो दिस इज दी मियोसिस का एंड। सिग्निफिकेंस अगर हम देखें तो प्लांट्स में स्पोर फॉर्मेशन मियोसिस से होती है, हैप्लॉइड स्पोर्स बनाते हैं वो। एनिमल्स में गैमीट का फॉर्मेशन मियोसिस से चल रहा है। यही हमारा जो मियोसिस है, यही मियोसिस क्या करा रहा है? वेरिएशंस लेके आता है ड्यू टू रिकॉम्बिनेशन, नए कॉम्बिनेशन बना के देता है।
और एक सिग्निफिकेंस है इसका बहुत अच्छा सा पैराडॉक्स। पैराडॉक्स बोलते हैं सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन को। तो एनसीईआरटी ने कहा है कि ये जो मियोसिस है क्रोमोसोम नंबर हाफ भी कराता है, लेकिन एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में क्रोमोसोम नंबर कंजर्व कराता है। Conserves chromosome number from one generation to other. मान लो एक इंडिविजुअल ए है, एक इंडिविजुअल बी, इसका मेल टू एन फोर्टी सिक्स, इसकी फीमेल टू एन फोर्टी सिक्स। वहीं पर बी का मेल पेरेंट भी टू एन फोर्टी सिक्स, फीमेल भी टू एन फोर्टी सिक्स। ये हैं हमारे पेरेंट्स। अब ए की लाइफ ऐसी है जिसमें सिर्फ माइटोसिस ही हो सकती है, और बी की लाइफ ऐसी है जहां नेचर ने मियोसिस डाल रखी है। तो इन्होंने बनाए हैं गैमीट्स। यहां गैमीट बना two N is equal to forty six, यहां गैमीट बना two N is equal to forty six, यहां गैमीट बना N is equal to twenty three, यहां गैमीट बना N is equal to twenty three. Gametes का होता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन से जो जाइगोट बना ये तो नया जनरेशन है, ये हो गया four N is equal to ninety two, और यहां सिनगैमी से जो जाइगोट बना वो हो गया two N is equal to forty six. तो पैराडॉक्स यही है कि मियोसिस चीजों को हाफ कराता है, लेकिन यही मियोसिस थी तो पेरेंट भी टू एन रह पाया और उसका बच्चा भी टू एन रह पाया। तो सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है, हाफ भी कराता है सेम भी रखवाता है। अगर माइटोसिस होती तो माइटोसिस गैमीट सेम बनवाता, लेकिन पेरेंट के रिस्पेक्ट में बच्चे टेट्राप्लॉइड हो रहे हैं, ऐसा नहीं होता। ये है केस जो एग्जिस्ट करता है। तो यही मियोसिस की इंपॉर्टेंस है कि हाफ कराने के बावजूद एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कांस्टेंट कराता है। तो ये एनसीईआरटी के डायग्राम्स हैं, अर्ली प्रोफेज, लेट प्रोफेज। फिर यही सेम चीज हमने ड्रॉ करी थी, transition to metaphase and metaphase. Anaphase में अलग हो गए, टीलोफेज के अंदर सारी एंटिटी खत्म। ठीक है।
फ्लोरेसेंट माइक्रोस्कोप से ये ऐसे अलग अलग स्टेजेस नजर आते हैं। इंटरफेज नजर आता है, अर्ली प्रोफेज, फिर लेट प्रोफेज, फिर ट्रांजिशन टू मेटाफेज, फिर एकदम सेंट्रल अलाइनमेंट में आ गए सारे, सारे के सारे सेंट्रल अलाइनमेंट में सारे आ जाते हैं। तो मेटाफेज यहाँ अलग होने लग गए, एनाफेज यहाँ न्यूक्लियस की एंटिटी फिर से आ गई तो टीलोफेज, और जब साइटोप्लाज्मिक डिवीजन हो गया तो साइटोकाइनेसिस। लेट प्रोफेज में हम देख रहे हैं कि वो धीरे धीरे कंडेंस होके डबल क्रोमेटिड के अपीयरेंस दे रहे हैं, बट रैंडमली फैले हैं। ट्रांजिशन टू मेटाफेज में इनको पकड़ पकड़ के बीच में लाना शुरू किया है और मेटाफेज तक सेंटर में आ चुके हैं। ये सारे प्रोफेज वन, यहाँ पे मेन इवेंट रिकॉम्बिनेशन, यहाँ double metaphase plate, homologous pair अलग हो रहे हैं, सिस्टर क्रोमेटिड साथ में, और ये दोनों हैं डायड ऑफ सेल्स। और यहाँ पे आ गए तो वापस स्पिंडल्स चिपक चुके हैं, single metaphasic plate, sister chromatids separate, and now you have four tetrad of cells. तो यही था हमारा सारा का सारा मियोसिस एंड माइटोसिस। ये रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस है, इंटरचेंज हो जाता है जेनेटिक मटेरियल। तो that was it for this lecture. एक बार सारी की सारी चीज वापस अपने एनसीईआरटी के साथ या अपने नोट्स के साथ बैठ के देखोगे, मैच करोगे तो सारा रिकैप तुरंत हो जाएगा, सारी मैपिंग हो जाएगी डायग्राम्स के हिसाब से। टिल देन साइनिंग ऑफ, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। वर्क हार्ड, टीचर्स की बात सारी मानना, पेरेंट्स की बात मानना, और जिंदगी में सक्सेस मिलेगी। Signing off, take care, bye bye.